हेलो फ्रेंड्स, मैं ANKIT कुमार। मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आईवी Cannula के यूज के बारे में, और वीडियो के लास्ट में आप जानेंगे कितने गज के आईवी Cannula का यूज कितने उम्र के व्यक्ति में किया जाता है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को
वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thank you दोस्तों, चलते हैं वीडियो की ओर।
ऑरेंज आईवी Cannula या किटकैट। दोस्तों इसे ऑरेंज आईवी Cannula या किटकैट के नाम से जाना जाता है और इसकी जो कलर होती है ऑरेंज होती है। दोस्तों यह ऑरेंज कलर की होती है और साइज जो होती है 14 गज होती है, यानी 14 गज इसकी साइज होती है। और लेंथ, जो इसकी लेंथ होती है 45 एम एम होती है। दोस्तों जो इसकी लेंथ होती है 45 एम एम होती है। और फ्लो रेट, दोस्तों इसकी जो फ्लो रेट होती है 240 एम एल पर मिनट होता है, यानी 240 एम एल पर मिनट इसका फ्लो रेट होता है। एक्सटर्नल डायमीटर, दोस्तों जो इसकी एक्सटर्नल डायमीटर होती है 2.1 एम एम होती है, यानी 2.1 एम एम इसकी एक्सटर्नल डायमीटर होती है। और इसके यूज, दोस्तों अब हम इसके यूज के बारे में जानेंगे कि इसका यूज कहाँ कहाँ किया जाता है। ट्रोमा एंड मेजर सर्जरी, दोस्तों इसका यूज ट्रोमा और मेजर सर्जरी के वक्त किया जाता है। रैपिड फ्लूइड रिप्लेसमेंट, और दोस्तों इसका उपयोग रैपिड फ्लूइड रिप्लेसमेंट में किया जाता है। और ब्लड ट्रांसफ्यूजन, ब्लड ट्रांसफ्यूजन दोस्तों इसका यूज ब्लड ट्रांसफ्यूजन में किया जाता है।
ग्रे आईवी Cannula.
दोस्तों यह ग्रे आईवी Cannula है और इसकी जो कलर होती है ग्रे होती है और इसकी साइज, जो इसकी साइज होती है 16 गज होती है, यह 16 गज का होता है। और लेंथ, जो इसकी लेंथ होती है 45 एम एम, यानी जो इसकी लंबाई होती है 45 एम एम होती है। और फ्लो रेट, जो इसकी फ्लो रेट होती है 180 एम एल पर मिनट होती है, यानी 180 एम एल पर मिनट इसकी फ्लो रेट होती है। और एक्सटर्नल डायमीटर, और इसकी जो एक्सटर्नल डायमीटर होती है 1.8 एम एम होती है। दोस्तों अब हम इसके यूज के बारे में जानेंगे कि इसका यूज कब किया जाता है। Use trauma and major surgery, दोस्तों इसका यूज ट्रोमा और मेजर सर्जरी के वक्त किया जाता है। रैपिड फ्लूइड रिप्लेसमेंट, और इसका यूज रैपिड फ्लूइड रिप्लेसमेंट के वक्त किया जाता है। ब्लड ट्रांसफ्यूजन, और ब्लड ट्रांसफ्यूजन के वक्त इसका यूज किया जाता है। वाइट आईवी Cannula, दोस्तों यह वाइट आईवी Cannula है और इसकी जो कलर होती है वाइट होती है और इसकी साइज, सेवेंटीन यानी जो इसकी साइज होती है सत्रह गज की होती है। लेंथ, जो इसकी लेंथ होती है फोर्टी फाइव एम एम होती है, यानी जो इसकी लंबाई होती है पैंतालीस एम एम होती है। और इसकी फ्लो रेट, जो इसकी फ्लो रेट होती है one hundred forty M L per minute होती है, एक सौ अस्सी एम एल पर मिनट इसकी फ्लो रेट होती है। एक्सटर्नल डायमीटर, और इसकी जो एक्सटर्नल डायमीटर होती है वन पॉइंट फाइव एम एम होती है। और यूज, दोस्तों अब हम इसके यूज के बारे में जानेंगे। ट्रोमा एंड मेजर सर्जरी, इसका यूज ट्रोमा और मेजर मेजर सर्जरी के वक्त किया जाता है। ट्रोमा एंड मेजर सर्जरी, दोस्तों इसका यूज ट्रोमा और मेजर सर्जरी के वक्त किया जाता है। रैपिड फ्लूइड रिप्लेसमेंट, और इसका यूज रैपिड फ्लूइड रिप्लेसमेंट में किया जाता है। ब्लड ट्रांसफ्यूजन, और इसका यूज ब्लड ट्रांसफ्यूजन के वक्त किया जाता है।
ग्रीन आई
आईवी Cannula, दोस्तों यह ग्रीन आईवी Cannula है और इसकी जो कलर होती है ग्रीन होती है। और इसकी साइज, जो साइज होती है एटीन गज की होती है, यानी जो इसकी साइज होती है अट्ठारह गज होती है। लेंथ, जो इसकी लेंथ होती है थर्टी टू एम एम होती है, यानी जो इसकी लेंथ होती है बत्तीस एम एम होती है, यानी जो लंबाई होता है इसका बत्तीस एम एम होता है। फ्लो रेट, और जो इसकी फ्लो रेट होती है नाइन्टी एम एल पर मिनट होती है, यानी जो इसकी फ्लो रेट होती है नब्बे एम एल पर मिनट होती है। एक्सटर्नल डायमीटर, और इसकी जो एक्सटर्नल डायमीटर होती है one point three M M होती है। और यूज, दोस्तों इसका यूज कब और कहाँ किया जाता है? ट्रोमा एंड मेजर सर्जरी, इसका यूज ट्रोमा और मेजर, मेजर सर्जरी के वक्त किया जाता है। रैपिड फ्लूइड रिप्लेसमेंट, और रैपिड फ्लूइड रिप्लेसमेंट में इसका यूज किया जाता है। ब्लड ट्रांसफ्यूजन, और ब्लड ट्रांसफ्यूजन के वक्त इसका यूज किया जाता है।
वी Cannula
दोस्तों यह पिंक आईवी Cannula है और इसकी जो कलर होती है पिंक होती है और इसकी साइज जो होती है ट्वेंटी गज यानी बीस गज इसकी साइज होती है। लेंथ, और इसकी जो लेंथ होती है थर्टी टू एम एम होती है, यानी जो इसकी लंबाई होती है बत्तीस एम एम होती है। फ्लो रेट, और इसकी जो फ्लो रेट होती है सिक्सटी एम एल पर मिनट होती है, जो इसकी फ्लो रेट होती है सिक्सटी एम एल पर मिनट होती है, यानी साठ एम एल पर मिनट इसकी फ्लो रेट होती है। एक्सटर्नल डायमीटर, और इसकी जो एक्सटर्नल डायमीटर होती है वन पॉइंट वन एम एम होती है। और इसकी use for IV infusion most commonly use, इसका यूज आईवी आईवी इन्फ्यूजन में ज़्यादातर किया जाता है, यानी आईवी इन्फ्यूजन के लिए ज़्यादातर इसका यूज किया जाता है। ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, और दवा देने के लिए इसका यूज Cannula.
ब्लू आई भी किया जाता है।
दोस्तों यह ब्लू आईवी Cannula है और इसकी जो कलर होती है ब्लू होती है। साइज, जो इसकी साइज होती है ट्वेंटी टू गज होती है, यानी जो इसकी साइज होती है 22 गज होती है। लेंथ, जो इसकी लेंथ होती है 25 एम एम होती है, यानी जो इसकी लंबाई होती है 25 एम एम होती है। फ्लो रेट, और इसकी जो फ्लो रेट होती है 30 एम एल पर मिनट होती है, 30 एम एल पर मिनट इसकी फ्लो रेट होती है। एक्सटर्नल डायमीटर, और इसकी जो एक्सटर्नल डायमीटर होती है 0.9 एम एम होती है। और इसके यूज के बारे में अब जानेंगे, यानी इसका यूज कब किया जाता है। यूज आईवी इन्फ्यूजन, यानी आईवी इन्फ्यूजन के तौर पर, और ब्लड ट्रांसफ्यूजन, और इसका यूज ब्लड ट्रांसफ्यूजन में किया जाता है। येलो आईवी Cannula, दोस्तों यह येलो आईवी Cannula है और इसकी जो कलर होती है येलो होती है और इसकी जो साइज होती है 24 गज की होती है, यानी 24 गज होती है। और इसकी लेंथ यानी जो लंबाई होती है 19 एम एम होती है। जो इसकी लेंथ होती है 19 एम एम होती है, यानी जो इसकी लंबाई होती है 19 एम एम होती है। फ्लो रेट, और इसकी जो फ्लो रेट होती है 20 एम एल पर मिनट होती है, यानी 20 एम एल पर मिनट इसकी फ्लो रेट होती है। एक्सटर्नल डायमीटर, और इस, इसकी एक्सटर्नल डायमीटर जो होती है 0.7 एम एम होती है। और यूज, दोस्तों अब हम जानेंगे इसके यूज के बारे में। ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन और आईवी इन्फ्यूजन, दोस्तों इसका यूज ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन और आईवी इन्फ्यूजन के तौर पर किया जाता है। पर्पल आईवी Cannula, दोस्तों यह पर्पल आईवी Cannula है और इसकी जो कलर होती है पर्पल होती है और दोस्तों इसको वायलेट कलर के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों यह पर्पल और वायलेट दोनों एक ही कलर है, जिसको पर्पल और वायलेट के नाम से जाना जाता है। और इसकी जो साइज होती है 26 गज होती है, यानी जो इसकी साइज होती है 26 गज होती है। और लेंथ, जो इसकी लेंथ होती है 19 एम एम होती है, यानी जो इसकी लंबाई होती है 19 एम एम होती है। फ्लो रेट, और इसकी जो फ्लो रेट होती है 10 एम एल पर मिनट होती है। दोस्तों इसकी जो फ्लो रेट होती है 10 एम एल पर मिनट होती है। एक्सटर्नल डायमीटर, और इसकी जो एक्सटर्नल डायमीटर होती है 0.6 एम एम होती है, यानी जो एक्सटर्नल डायमीटर होती है 0.6 एम एम होती है। और इसके यूज, दोस्तों अब हम इसके यूज के बारे में जानेंगे। यूज ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन और आईवी इन्फ्यूजन, दोस्तों इसका भी यूज ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन और आईवी इन्फ्यूजन के रूप में किया जाता है।
तो अब हम आपको बताने वाले हैं एज के अनुसार आईवी Cannula का use. Orange IV cannula, grey IV cannula और वाइट आईवी Cannula यानी चौदह गज, सोलह गज और सत्रह गज के आईवी Cannula का यूज ओल्ड यानी बुजुर्गों में किया जाता है। Green IV cannula, pink IV cannula और ग्रीन पिंक आईवी Cannula यानी 18 और 20 गज की आईवी Cannula का यूज एडल्ट और ओल्ड में किया जाता है।
ब्लू आईवी Cannula यानी 22 गज की आईवी Cannula का यूज चाइल्ड यानी बच्चा में किया जाता है। येलो आईवी Cannula और पर्पल आईवी Cannula यानी 24 गज और 26 गज की आईवी Cannula का यूज न्यूनेट्स यानी नवजात शिशु और चिल्ड्रन यानी बच्चे में किया जाता है।